और मैं देश्वास होगा दुमारा दोहराना चाहता हूं। अगर आप दस गंटे काम करेंगे, तो मोदी अठारा गंटे काम करेंगा। आप दो कदम चलेंगे, तो मोदी चार कदम चलेंगा। हम भारतिया मिलकर चलेंगे, देश को आगे बढ़ाएंगे, तीसरे कारखार में देश बड़े फैसलों का एक नया अध्याय लिखेगा। और ये मोदी की गारंटी है। हमारी संख्या दो गुणा हो गई है। मद्दप्रदेश, गुजरात, चतिसगार, दिल्ली, उत्राखन, हिमाचल, ऐसे कई राज्यों में हमारी पार्टी ने लगभग क्लीन स्विप किया है। मैं इन सभी राज्यों और अरुनाचल प्रदेश, ओडिसा, आंध्र प्रदेश और सिक्किम, विधान सभा के मद्दाताओं का भी विशेश आभार व्यक्त करता हूं। मैं इन राज्यों की जनता को भी स्वाद दिलाता हूं कि केंद्र सरकार आपके विकास के लिए कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी। आंध्र प्रदेश में चंद्र बाबु नायडू जी के नेत्रूत्म में एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है। बिहार में नितिश बाबु के नेत्रूत्म में भी एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है। साथियों, दस वर्थ पहले देश ने बदलाव के लिए जनादेश दिया था, तब देश ने हमें कि वो समय था, देश निराशा की गर्थ में डूप चुका था, 2013-14 का कालखन देखिये, देश निराशा की गर्थ में डूप चुका था, प्रेजाईल फायूद सब्दों से में नवाजा जाता था, हर दिन अखबारों की हिट लाइन गोटालों से भरी रहती थी, देश की वपुरी अपने भविश्य के सब्द में आसंकित हो गई थी, ऐसे समय, देश ने हमें निराशा के गहरे सागर से, आशा के मोती निकालने का जिम्मा सोपा था, हम सभी ने पूरी इमांदरी से प्रयास किया, काम किया, 2019 में इसी प्रयास पर विश्वास व्यक्त करते हुए, देश ने दोबारा प्रचंड जनादेश दिया, इसके बाद, NDA का दूसरा कारकार, विकास और विरासत की गारंटी बन गया, 2024 में इसी गारंटी के साथ, हम जन जन का अथिरवार लेने, देश के कौने कौने में गये, आज तीसरी बार, जो आशिरवाद, NDA को मिला है, मैं इसके सामने, जनता जनार्दन के सामने, बिनए भाव से नत मस्तक हुए। साथियों, आज का यह पल, नीजी तोर पर, मेरे लिए भी, भावुक करने वाला पल है, मेरी मा के जाने के बाद, यह मेरा पहला चुनाव था, लेकिन सच मानिये, देश की कोटी, कोटी, माताओ, बहनों, बेटियों ने, मा की कमी मुझे खलने नहीं दी। मैं पुरे देश में जहां जहां भी गया, माताओं, बहनों, बेटियों ने, अभूत पुर्वस्ने और आशिरवाद दिया, और यह आकड़ों में नहीं जिख सकता है, देश के इतिहास में, महिलाओं द्वारा, बोटिंग के सारे रकोर्ट तूड़ गए हैं, इस प्यार, इस अपने पन को, मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता, यह मेरे भावों में है, यह मेरे मन मस्तित के, कौने कौने में रचा बसा है, देश की कोटी कोटी माता और बहनों ने, मुझे नई प्रेरणा दी है, साथियों, पिछले दस साड में, देश ने बहुत बड़े फैसले लिये हैं, राश्ट प्रसम की भावना, हमें असामान्य लक्ष हासिल करने का हौसला देती है, यह हमें कुछ कर्ग गुजरने की इच्छा शक्ति उत्पन न करती है, हमने दुनिया की सबसे बड़ी जन कल्यानकारी योजनाय चलाई, आजादी के सत्तर साल बार बारा करोड लोगों को नल से जल मिला, आजादी के सत्तर साल बार चार करोड गरीबों को पक्के घर मिले, देश के असी करोड जरुरत मंदों को मुप्त राशन की सुविधा मिली, करोडों गरीबों को पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिली, राश्ट प्रथम की इसी भावना की वज़े से जम्मु कश्मी से तीन सो सत्तर हटी, GST और IBC जैसे रिफार्म हुए, बैंकिंग रिफार्म हुए, हमने राश्ट हित को हमेशा सबसे आगे रखा, आप याद करिये, कोरोना का इतना बड़ा संकट आया, हमने वही फैसला लिया, जो देश हित में था, जन हित में था, हमने हर दबाव से अलग हटकर कदम उठाया, और इसी का नतीजा है, आज भारत, दुनिया की सबसे तेजी से विक्सित होती, बड़ी एकोनोमी है, राश्ट्र पथम की यही भावना, भारत को आत्म निर्फर बनाएगी, साथियों, हमारे सामने, एक महान संकल्प है, विक्सित भारत का संकल्प, दस साल के बार, लगातार तीसरी बार, जनता जनादन का प्यार, उनका अशिरवार, हमारा होसला बढ़ाता है, हमारे संकल्प को नहीं मजबुती देता है, नहीं उर्जा देता है, हमारे विरोधी, एक जूट होकर भी, उतनी सीटे नहीं जीत पाए, जितनी इस लोगसभा चुनाओं में, अकेली बीजेपिने जीती है, में देश के कौने कौने में उपस्तित, बीजेपि के कारकरताओं को कहूंगा, देश वाच्छों को कहूंगा, आपकी महनत इतनी गर्भी में आपका बहाया पसीना, ये मोदी को निरंतर काम करने की प्रेरणा देता है, और मैं देश वाच्छों के दुमारा दोहराना चाहता हूं, अगर आप दस गंटे काम करेंगे तो मोदी अठारा गंटे काम करेंगा, आप दो कदम चलेंगे तो मोदी चार कदम चलेंगा, हम भारतिया मिलकर चलेंगे, देश को आगे बढ़ाएंगे, तीसरे कारकार में देश बड़े फैसलों का एक नया अध्याय लिखेगा, और ये मोदी की गारंटी है, कर दो कि वाएंगे बड़ाई बड़ाएंगे, खाफ याल लएकार बड़ाओाएंगे, भार ली वाएंगे, तीसरे की जात्या रात्या है, याजिज भारत लेंगे, भार वार्माने बड़ेंगे, झाल! झाल झाल